बॉलिवुड इंडस्ट्री में आउट आफ कंट्री से आई एसी बहुत सारी खुपसत अभिनेतियां हैं जो आज काफी अच्छी हिंदी बोल लेती हैं और इंडियन तो तरीके में पूरी तरह से ढल गई हैं इसलिए उन्हें देखकर ऐसा लगता ही नहीं कि वो विदेशी ह क्योंकि आज वो भारती सिनेमा की जाना माना नाम बन चुकी हैं तो आखिरकार कौन-कौन सी वो एक्ट्रोस जो इंडियन नहीं हैं और फॉरिन कंट्री से आई हैं चलिए आपको उन से मिलवाते हैं जिहां बॉलिवुट की कैट गर्ल भारती नहीं है बलकीन का जरम तो होंग कॉंग में कश्मीरी पिता और प्रिटिश मा के घर में हुआ पर जब यह छोड़ी थी तब यह लंदन में रहती थी और फिर भारत आगरिनों ने बूम फिल्म से अपने करेल की शुरुआत की बॉलिवुट में अपनी स्थाई जगा बनाने वाली जैकलिन फनाडेस असल में श्री रंका की रहने वाली हैं हालाकि इनका जम भैरीन में मलेशिया श्री रंकाई माता पिता की यहां हुआ था पर इनके पिता देश के नागरी का शांती से बचने के लिए अनने सरसी के द और इनके पास अमेरीकी नागरिकता है नमबर चार नोरा फतेही अपनी बैली डान से घरगर मशूर हुई एक्क्रस नोरा फतेही एक मौरक्कन परिवार से आती है और इनका जनम और पालन पोशन कनाड़ा में हुआ है नमर पांच सनी लियोन बॉलिवुट की बेबी डॉल और अभिनेती थी और इनका जनम भी ब्रिटेन में हुआ था पर ये अपने अभिनेय में करियर बनाने के लिए भारत चली है नमर चे अबलीन शर्मा नई हिंदी फिल्मों में अपनी बॉल्टनेस का खुमार सभी पर चलाने वाली एक्क्रस अबलीन शर्मा भी इंडियन न नहीं है बलकि इनका जनम तो कॉपएंगम डैनमार्ग में हुआ था पर जब ये एक साल की थी तो इनके मातर पिता भारत के बैंगलोलू चले आये थे नमर नो आलिया भट जी हां दोस्तों क्यूट अलिया भट का जनम भी आउट ऑफ कंट्री लंदन यूके में हुआ था जो प्रिटिश मोल की अभी नेती हैं और इनके पास ब्रिटिश नाग रिखता है नमा दस मौनिका डोगरा मौनिका डोगरा एक भारती अमेरिकी आक्ट्रिस है जिनका जनम अमरीका में हुआ था और इन्होंने बॉलिवड में अपना पैना डेब्यू धोबिगार्ट फिल झाली